हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे व्याकरण संबंधी कुछ ज़रूरी बातें, जिसके ऊपर लगातार आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि दीदी व्याकरण के विषय में कुछ बताइए कि हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा व्याकरण के प्रश्न कैसे हल करें, मतलब व्याकरण के टॉपिक को कैसे जल्दी से जल्दी कवर करें, क्योंकि अब टाइम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम तो है नहीं, और तरह तरह के आप देख रहे होंगे कि न्यूज़ आपके सामने आ रही होंगी, तो आपको बहुत ज़्यादा जो इधर उधर की न्यूज़ आती है सब पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। एक हाँ, एक चीज़ पर आप अपडेट हमेशा रहिए, बने रहिए कि आ, आपके एग्ज़ाम कब तक होने वाले हैं, किस मंथ में आपके एग्ज़ाम होंगे, क्या मतलब चल रहा है, इस सब पे। बाकी चीज़ें तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आपसे पहले ही कहा था कि एग्ज़ाम जब तक नहीं हो जाएगा और एग्ज़ाम होने के बाद भी जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है, आपको बहुत सारी चीज़ें सुनाई देंगी, तो सब पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हाँ सुनिए, लेकिन सब पे अपना समय बर्बाद करने की जरूरत नहीं है। एग्ज़ाम का ध्यान दीजिए कि कहाँ क्या चल रहा है, कि मतलब कब तक एग्ज़ाम होगा। तो मैंने भी देखा है कि यही सुनाई दे रहा है कि अक्टूबर नवंबर तक आपके एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि तैयारियाँ चल रही हैं। तो अगस्त बीत चुका है, सितंबर अक्टूबर, अक्टूबर दो महीने मान के चलिए आपके पास है। अब इसमें सबसे ज़्यादा आप लोग सिलेबस को देख देख के घबरा रहे हैं कि अब क्या होगा, इतने सारे जो साहित्य की चीज़ें हैं, है ना, वो और व्याकरण कैसे तैयार करेंगे, व्याकरण को ले लेके बहुत सारी चिंताएं आपकी। तो इस वीडियो में यही बताएंगे हम कि व्याकरण को आप कैसे आसानी से, देखिए आपको एग्जाम में यहाँ पे प्रश्न को हल करने हैं, ठीक है। बार बार कहती हूँ कि अभी फ़िलहाल आपको ये फोकस करना है कि किस टॉपिक से कितने आप ऐसा ऐसी पढ़ाई स्मार्ट स्टडी करेंगे कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न एग्जाम में निकल सकें। तो यहाँ पे हम लोग यही बात करने वाले हैं। पूरी वीडियो देखिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, ताकि मेरा भी मनोबल बढ़ा रहे, मैं आपको आपके सामने अच्छी चीज़ें लेके आती रहूँ। तो इसमें देखिए, जैसे व्याकरण को बहुत लोग बहुत कठिन मानते हैं और साहित्य को भी कठिन मानते हैं, मतलब उनके लिए हर चीज़ कठिन है। जब कठिन मान के चलेंगे तो आप चीज़ें कवर नहीं कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा घबराइए मत सिलेबस को देख देख के। पहले ही मैंने कहा है कि आप सिलेबस को अपने लिख के रखिए। देखिए मैंने आपको बहुत पहले ही दिखाया था कि ये देखिए, ये मेरी पुरानी वीडियो में आप देख सकते हैं कि इस पर कुछ पान, पानी बरस रहा था, तो देखिए यहाँ पर पानी पड़, पानी की बूंदें पड़ गई हैं, तो इस तरह से हो गया है। ये साहित्य की देखिए मैंने इस तरह से मैंने प्रिंट आउट वगैरह नहीं निकलवाया था, ठीक है ना, मैंने अपने सारे सिलेबस को मैंने इस तरह से लिख लिया था, ठीक है, इस तरह से मैंने सारा लिख लिया था। जब आपके पास सिलेबस हाथ में लिखा हुआ रहेगा तो आपको चीज़ें तैयार करने में आसानी हो जाएंगी। तो फिलहाल व्याकरण से संबंधित हम लोग बात यहाँ पे कर रहे हैं, तो आप ये देखिए कि आपके व्याकरण में कौन कौन सा टॉपिक आ रहा है, कौन कौन सी चीज़ें आपके व्याकरण में आएंगी, ठीक है। अब अब यहाँ से आपको स्मार्ट स्टडी की ज़रूरत है कि आप कैसे, मतलब कम समय में, टाइम तो है नहीं ज़्यादा, कम समय में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को आप निकालेंगे। अब यहाँ मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपका बेसिक जो होता है ना, वो आपका मजबूत होना चाहिए। जैसे मुझे व्याकरण कठिन नहीं लगता था कभी भी, जैसे व्याकरण को लेकर मैं बहुत चिंता नहीं करती थी। हाँ, चिंता क्या करती थी कि जैसे मैं four, fifth, six, seventh, eighth इस टाइप के मान लीजिए मैंने पढ़ाया है बच्चों को अगर, तो उसी लेवल के व्याकरण मुझे पता थे। लेकिन एग्जाम में तो वही आएगा नहीं, आपको कठिन से कठिन ये लगता है कि प्रश्न पूछेगा उसमें, है ना, तो ये चिंता रहती थी कि क्या पूछ लेगा। लेकिन फिलहाल आपका कम से कम जो बेसिक चीज़ें होती हैं six, seventh, eighth, ninth, tenth तक का समझिए, और फर्स्ट ईयर इंटर, मतलब ये जो बेसिक चीज़ें यहाँ पे जो चलती हैं वो आपका क्लियर होना चाहिए। उसके लिए आप लोगों को भी मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा समस्या होगी। तो यही मैं कह रही थी, बारिश उस समय आ गई है तो मुझे अप, अपना वीडियो थोड़ा बंद करना पड़ा है। तो यही मैं आपको दिखा रही थी, ये सिलेबस अपना मैं पूरा दिखा रही थी, ठीक है, कि मैंने इसको लिख लिया था, प्रिंट आउट निकलवा लिया था। और आपको बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए। जैसे क्या है कि इन सब कक्षाओं में जैसे छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह जो ऐसे होते हैं ना, जैसे इसमें बेसिक चीज़ें क्या है, संधि समास आपके सिलेबस में जो जो चीज़ें हैं, जैसे आपके संधि लिंग है, वचन, कारक, संधि, समास, वर्तनी, वाक्य शुद्धिकरण, ये सारी चीज़ें हैं ना। और इसके अलावा पर्यायवाची, विलोम, श्रुति, संभिन्नात्मक, वाक्यांश के लिए एक शब्द, मुहावरा, लोकोक्ति, ये सारे आपके सिलेबस में आते हैं। तो ये सारी चीज़ें इन कक्षाओं में कैसे क्या चीज़ें रहती हैं, बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए, ठीक है। जब ये चीज़ें आएंगी, अब आप एक एक टॉपिक उठाएंगे। जैसे आपको सबसे ज़्यादा कठिन कौन सी चीज़ लगती है, मेरे ख्याल से आपको सबसे ज़्यादा कठिन लगती होगी संधि समास है, है ना, और कभी कभी वाक्य शुद्धिकरण वाला हो जा होता है, वर्तनी वाला हम लोग पढ़ते नहीं है, लेकिन ज़्यादा गलतियां इसमें होती हैं। तो आपको करना क्या है, मैंने जो किताब बताई है वसुदेव नंदन की किताब, जो वसुदेव नंदन की किताब है, उसमें आपको इन टॉपिक को निकालना है। पूरी किताब आपको जो इतनी मोटी किताब है पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसमें से आपके सिलेबस की जो चीज़ें हैं उसको आप पढ़िए, ठीक है। तो उसमें आप निकाल लीजिए, उसमें लिंग निकाल लीजिए, मान लीजिए लिंग का आपने चैप्टर निकाल लिया, आपको पहले बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए कि और की कक्षाओं में लिंग क्या होते हैं, इसे कितने भेद होते हैं, क्या जनरल चीज़ें। उसके बाद जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो आप यहाँ से पढ़ेंगे। वचन का देख लीजिए, कारक, संधि, समास, इन सब का भी यहाँ पे आपको समास जो है थोड़ा सा इसका डिटेल में देखने को मिलेगा, संधि जो है इस सबका आपको डिटेल में थोड़ा देखने को मिलेगा, हम लोगों के जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे बच्चों के जैसे क्वेश्चन होते हैं उस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे। तो आपको ये जो किताब है वासुदेव नंदन किताब है, इससे आप पढ़िए। और इसके अलावा जो पुराने क्वेश्चन पेपर हैं, पुराने क्वेश्चन पेपर हैं, जैसे कमेंट में किसी ने कहा था कि दीदी संधि बता दीजिए, पढ़ा दीजिए, तो उसमें आप पहले तो सारे शब्दों को जितने भी क्वेश्चन आए हैं संधि से संबंधित, उन सारे क्वेश्चन को आप बस लाइन से देखते जाइए, ठीक है। उसमें क्या है ना, टॉपिक वाइज दिया है, जैसे मान लीजिए स्वर संधि है, तो पहले तो आप ये जानेंगे कि संधि किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, और स्वर संधि के अंतर्गत कितने प्रकार होते हैं। तो वहाँ पर हर एक जो टॉपिक है ना उसके वाइज बहुत सारे आपको प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। तो उनको बस आप सिंपली दोहराते जाइए, दोहराते जाइए। जब आप पढ़ पढ़ेंगे लगातार कई शब्दों को पढ़ेंगे ना, उसके नियम को पढ़ लीजिए, फिर लगातार कई शब्दों को पढ़ेंगे, कई साल के प्रश्नों को देखेंगे, तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि हाँ इस टाइप के प्रश्न यहाँ पे आते हैं, और उसके नियम भी आपको पता चल जाएंगे कि इसके ये नियम है, और आप आराम से अपने एग्जाम में क्वेश्चन कर सकते हैं। यहाँ पे कठिन कठिन शब्द दिए जाते हैं, बस इतना ध्यान रखिएगा कि बच्चों वाले जैसे एकदम आसान से कभी कभी दे भी देता है, लेकिन हम बच्चों वाले जो क्वेश्चन है, छोटे क्वेश्चन है, वो तो हम पढ़ेंगे ही, लेकिन कठिन जो शब्द होंगे उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे कि क्या पूछ सकता है। तो आप पुराने प्रश्न पत्र के जितने भी संधि समास के हैं, ये सा, सारी चीज़ें हैं, लिंग, वचन, कारक, जितने भी मतलब व्याकरण संबंधित है, उन सबको भी अच्छे से कई बार दोहराइए, वहाँ से भी आपके समझ में आएगा कि हाँ ये चीज़ है। व्याकरण में नियम चलते हैं, जब एक बार आप नियम अच्छे समझ लेंगे तो आपको समझ मतलब आप क्वेश्चन कर लेंगे। कभी कभी नियम भी ऐसे रहते हैं ना कि आपको समझ में नहीं कि पूर्व पद में ये होने चाहिए, उत्तर पद में ये होने चाहिए, ये ये तो वो भूल जाता है। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि उन आप क्वेश्चंस को देखिए, पुराने प्रश्न पत्रों में कैसे कैसे दिया है, घटना चक्र में तो बहुत अच्छे से दिया है। मैंने क्या, मैं क्या करती थी ना कि मैं इन सबको बहुत रिवीजन करती थी, जिस जितने पुराने मतलब व्याकरण से आपको फायदा होगा इतना जान लीजिए। आप जब पढ़ेंगे ना लाइन से तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा इन, इस शब्द में पूछ लेगा कौन सी संधि है, तो आप तुरंत बता लेंगे कि हाँ ये संधि है, ठीक है। नियम उसके बाद पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब इस, इसके बाद जो चीज़ें याद करने वाली हैं, जिसपे आपका कोई भी आ, मतलब आ, ये कहिए ट्रिक कहिए या कोई भी आपका शॉर्टकट नहीं चलता, जैसे आपका पर्यायवाची है और बाकी चीज़ें हैं, तो इन सब पे तो जैसे जो चीज़ें याद करने वाली है पर्यायवाची हैं, है ना, और विलोम है आपके, देखिए तत्सम तद्भव है और वर्तनी शुद्ध करने वाली चीज़ें हैं, जैसे इन सबको ना बार बार, जैसे अनेकार्थी है, है ना, ये सारे शब्द हैं, तो इनको आपको कोई ट्रिक से नहीं याद होगा। पर्यायवाची वगैरह को आप रोज पाँच पाँच दस दस, मतलब आप सोच लीजिए वही बात है कि जैसे आप अपनी किताब में ये जो आप वसुदेव नंदन किताब है, आप इनसे पर्यायवाची ये सब शब्द रूप जितने भी हैं आप उससे याद करिए, आपका काम चल जाएगा। आप रोज डिसाइड कर लीजिए कि आज मैं दस पर्यायवाची एकदम अच्छे से याद करूंगी, ठीक है ना, अच्छे से जित, जितना भी है उसी में से आपका आ जाएगा, कोई उसमें टेंशन की बात नहीं। फिर पुराने प्रश्न पत्र जो है, जैसे घटना चक्र मान लीजिए है मेरे पास, आप लोगों के पास यूथ की होगी या जो, जो भी होगी, उसमें देखिए कौन कौन से आए हैं, तो उसके अलावा जो चार ऑप्शन दिए रहते हैं उन सबके भी पर्यायवाची विलोम ये सब दिए रहते हैं, उन सबको दोहराइए। तो इस तरह से कहने का मतलब है तो कहने का मतलब है कि इस तरह से हम व्याकरण में कम समय में जल्दी से जल्दी चीज़ों को कवर कर सकते हैं। रस छंद अलंकार, आप लोग क्यों इतने परेशान रहते हैं? रस छंद अलंकार में एक बार अच्छे से नियम समझ लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे रस है, अब रस के पहले मेन मेन चीज़ें समझ लीजिए कि रस के कितने तत्व होते हैं, चार तत्व होते हैं, कौन कौन से स्थायी होते हैं, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव। स्थायी भाव क्या होता है? वो भाव होता है जो हमारे हृदय में हमेशा के लिए किसी के प्रति बैठ, किसी भी परिस्थिति के कारण जो भाव हमारे मन में हमेशा के लिए बढ़ जाता है, स्थायी होता है। विभाव क्या होता है, किसके कारण हुआ ये सारे। अब विभाव के भी भेद होते हैं, कौन कौन से होते हैं, आलंबन उद्दीपन होते हैं। आलंबन कितने प्रकार के होते हैं, वो भी दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा होता है बताइए, आश्रयगत, विषयागत। आश्रयगत क्या होता है? आश्रयगत वो होता है जो जिसके हृदय में भाव परिवर्तित होता है। विषयागत कौन सा होता है, जिसके कारण होता है। उद्दीपन क्या होता है, जो इन सारे भावों को और तेज कर देता है, है ना, मतलब तेज तीव्र बना देता है। जो हमारे मन में भाव चल ही रहे हैं उसको और तीव्र कर देता है, ये आपका विभाव हो गया। अनुभाव क्या होता है, इन सारी चीजों के होने के बाद जो हम शारीरिक क्रियाएं करते हैं वो क्या होता है, अनुभाव हो गया आपका। अब संचारी भाव क्या होता है, अब इन सब के तहत हमारे मन में तरह तरह के बहुत सारे भाव आते हैं जाते हैं, ये सारे संचारी भाव। देखिए पानी बरस रहा है, मैं थोड़ी दूर और जगह जाके मैं बैठती हूँ। तो देखिए बार बार मुझे जगह बदलनी पड़ रही है। तो देखिए इस तरह से रस हमारा हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो बस ऐसे ही आप एक मतलब उसको सिचुएशन के हिसाब से, अब मुझे तो ठीक है, मैं आप लोगों को ये सभी बताती चलूंगी आगे कि मतलब बहुत आसान कहा जाए, आसान शब्दों में इन सब चीज़ों का आप समझ सकते हैं। संधि समास के हैं तो उनको आप जो शब्द पढ़ रहे हैं वो देखिए कि कौन सी संधि में क्या चीज़ विशेषता है। जैसे मान लीजिए आप यण संधि पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो यण संधि में मान लीजिए आपको पकड़ना है कि उसमें कौन कौन सा, पहले आप देखिए कि क्या क्या आता है, य आता है, वो आता है, र आता है, ठीक है ना। अब शब्दों के बीच में वैसे उसमें भी थोड़ा सा आपको ट्रिकी अपनाना पड़ेगा कि शब्दों के बीच में आप देखिए कि कहाँ य दिख रहा है, कहाँ व दिख रहा है, कहाँ र दिख रहा है। अगर आपको ऐसा कुछ दिखता है तो पहले तो समझिए कि यण संधि है। अब कैसे हुआ उसके नियम को देख लीजिए, यह किससे बनता है। अगर पूर्व पद और उत्तर पद आप जानते होंगे, पूर्व पद में अगर छोटी ई बड़ी ई है तो वहां से य बन जाता है, और फिर अगर पूर्व और उसके उत्तर पद में उससे कोई असमान है, पहला अक्षर उससे कोई असमान आ जाता है तो वहां पर यण संधि बन जाती है। फिर पूर्व पद में आखिरी अक्षर में अगर छोटा उ है बड़ा उ है, अगर उत्तर पद के पहले अक्षर में इससे असमान है तो वह बन जाता है। इसी तरह से री का होता है तो र बन जाता है। तो ये सारी चीजें एक बार आप समझ लेंगे, उससे बाद पुराने प्रश्नों में कई सारे शब्द उसी से संबंधित देखिए, आपके आराम से चीजें तैयार हो जाएंगी, ठीक है ना। तो थोड़ा और सबसे बड़ी बात है कि सरस्वती पांडे की किताब में शुरू में ही जो भाषा वाला दिया है चैप्टर, भाषा के संबंधित दिया है ना, वो सारी चीजें आप पढ़ लीजिए, ज्यादा नहीं है, मेरे, मेरे ख्याल से दस बीस पेज होगा जितना भी होगा, एकदम अच्छे से पढ़ डालिए, आपके काम आएगा वो सारी चीजें। और ये वसुदेव नंदन की किताबों में पूरा आप पोथा जो है एक एक चीज, वो टाइम नहीं है, आप अपने टॉपिक देखिए कि आपके सिलेबस में क्या क्या टॉपिक है, उससे आप निकाल निकाल के चीज़ों को खोज खोज के पढ़िए। तो इतना काम फिलहाल करिए, फिर कोई दिक्कत होगी तो आप बताइएगा, मैं आपको उसका समाधान भी करूंगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, वीडियो को आप लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे वीडियो देखते हैं, फॉलो भी करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है, तो आप लोग कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।